दोस्तों, आज ये हमारा lesson टू है। इसमें हम सीखने वाले हैं कि डेटा की फॉर्मेटिंग आप कैसे करेंगे, डेटा एंट्री करने के बाद रो कैसे इंसर्ट करेंगे, रो को डिलीट कैसे करेंगे, हाइड कैसे करेंगे, कॉलम इंसर्ट कैसे करेंगे, कॉलम को डिलीट कैसे करेंगे, सारा कुछ हम ये सीखने वाले हैं। और हम रिबन को कस्टमाइज करना सीखेंगे और ऑटो करेक्ट ऑप्शन के बारे में जानेंगे excel का। तो सबसे पहले हमने पिछले Video में इस डेटा को एंट्री करना सीख लिया था। अब हम सीखेंगे कि मान लीजिए इस डेटा की मुझे एक हेडिंग देनी है कि ये डेटा हमारा किस चीज़ का डेटा है। मान लीजिए इस डेटा का हेडिंग हम देना चाहते हैं पर्सनल एम्प्लॉय डिटेल्स, ठीक है। आप अपने डेटा की हेडिंग चूज कर सकते हैं आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार। तो आप यहाँ पे सबसे पहले आपको एक रो इंसर्ट करना होगा, ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक इंसर्ट रो कर लेंगे। अब मुझे यहाँ पे लिखना है employ, E M P L O Y, employee wise data, ठीक है। अब हमारी प्रॉब्लम क्या आ रही है कि ये जो हमारा एम्प्लॉय डेटा ये मिडिल में आ जाए यहाँ से यहाँ तक। तो हम क्या करेंगे, इसको पूरे को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ये हमारा आइकन होता है मर्ज। तो आपका ये मर्ज करता क्या है, मर्ज या सेंटर करता क्या है कि एक ये मल्टीपल सेल को एक सेल में कन्वर्ट कर देता है। जैसे हमारे पास ये सेल है, ये सेल है, ये सेल है, अगर मैंने इसको ऐसे सेलेक्ट किया तो क्या करेगा, ये सारे सेल को मर्ज कर देगा और जो भी टेक्स्ट आप इसके अंदर में लिखे रहेंगे उसको मिडिल में लेकर आएगा। जैसे मैं इस पर क्लिक किया तो देखिए एक सेल में कन्वर्ट कर दिया। अगर मैंने यहाँ पे कुछ लिखा और इसको ऐसे मान लीजिए यहाँ तक सेलेक्ट किया तो इन चारों सेल को एक सेल में कर देगा और इसको मिडिल में लेकर आएगा ये। तो इस टाइप से हम क्या करेंगे, इसको मिडिल में लेकर आ जाएंगे। अब यहाँ से बोल्ड करेंगे, इसका कलर यहाँ से चूज कर लेंगे जिससे हमारे देखने में डेटा अच्छा लगे, और इसका साइज हम क्या करेंगे, थोड़ा बढ़ा देंगे, ठीक है। तो अब हमारा डेटा देखने में अच्छा लग रहा है। अब हम यहाँ पे जो हमारी हेडर है इसको भी एक हेडिंग हम यहाँ से दे सकते हैं। ये कुछ इस टाइप से हेडिंग आप अपने आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कलर चूज कर सकते हैं, ठीक है। इतना काम अब हमारा हो चुका है, ठीक है। तो ये हमारा मर्ज हो चुका है। अब मान लीजिए आपको सी और डी के बीच में एक न्यू कॉलम और इंसर्ट करना है, वहाँ पे एक न्यू फील्ड डालना है। मान लीजिए एम्प्लॉय का आपको डालना है ब्लड ग्रुप, नेम और सी और डी के बीच में, यानी नेम और सेलफोन के बीच में। तो आप क्या करेंगे, नेम और सेलफोन के बीच में करना है तो सेलफोन को ऐसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करके इंसर्ट करेंगे तो एक कॉलम इंसर्ट हो जाएगा और यहाँ पे आप दे सकते हैं ब्लड ग्रुप, ठीक है। ठीक है, अब आप इजीली यहाँ अपना ब्लड ग्रुप टाइप कर सकते हैं, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर है आपको। अब मान लीजिए अगर आपको इसी तरह रो इंसर्ट करना है, मान लीजिए मिस्टर नाकुर और मीनाक्षी देवी के बीच में रो इंसर्ट करना है तो मीनाक्षी देवी पे अपना कर्सर रखेंगे और राइट क्लिक करके इंसर्ट कर देंगे तो ये रो इंसर्ट हो जाएगा। अब मान लीजिए आपको सी और डी के बीच में कितने कॉलम इंसर्ट करने हैं, तीन न्यू कॉलम इंसर्ट करने हैं, तो डी से आपको सी और डी के बीच में करना है तो डी को सेलेक्ट करके तीन कॉलम हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जाके फिर से राइट क्लिक करके इंसर्ट, तो देखिए तीन न्यू कॉलम इंसर्ट हो जाएंगे।
इसी तरह रो के लिए भी है। मान लीजिए मीनाक्षी और राजू पाठक के बीच में आपको चार रो इंसर्ट करने हैं, तो राजू पाठक से सिलेक्शन करते हुए चार रो नीचे आएंगे और इंसर्ट कर देंगे, तो ये हमारा क्विकली आपका न्यू रो इंसर्ट हो जाएगा। अब डिलीट करना है, जितने भी रो डिलीट करने हैं, मान लीजिए ये दोनों, ये चारों रो आपको डिलीट करने हैं, आपको सिलेक्शन करना है चारों रो को और राइट क्लिक करके डिलीट, तो ये डिलीट हो जाएगा। इसी तरह कॉलम अगर आपको डिलीट करना है तो आप कॉलम को सेलेक्ट करेंगे। जैसे मान लीजिए इन तीनों कॉलम को डिलीट करना है, तीनों कॉलम को यहाँ से मैंने ऐसे सिलेक्शन किया और डिलीट, तो ये हमारा कॉलम डिलीट हो जाएगा। कंट्रोल जेड करेंगे तो फिर से वापस आ जाएगा। कंट्रोल जेड हमारा अंडू के लिए होता है, शॉर्टकट्स की। हमने आपको शॉर्टकट्स की की पीडीएफ फाइल ऑलरेडी प्रोवाइड कर दी है, ठीक है। तो ये हमारा क्या होगा, डिलीट हो जाएगा। कोई भी कॉलम डिलीट करना है इस पर क्लिक करिए और डिलीट, ये हमारा डिलीट हो गया। अगर आप चाहते हैं नहीं मुझे कॉलम डिलीट नहीं करना था तो कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे तो फिर से ये वापस आ जाएगा, जो हमारा प्रीवियस एक्शन था वो हमारा फिर से वापस आ जाएगा, कंट्रोल जेड। लेकिन अब अगर आप चाहते हैं कि नहीं कॉलम को डिलीट ही करना था तो कंट्रोल वाई प्रेस कर देंगे तो क्या होगा, हमारा जो लास्ट एक्शन था वो अप्लाई हो जाएगा। तो लास्ट एक्शन हमने क्या किया था, इसे डिलीट किया था, ठीक है। तो ये देखिए डिलीट हो गया है ना। कंट्रोल जेड अनडू और कंट्रोल वाई रीडू, ठीक है। तो ये हमारा हो गया कॉलम डिलीट करने का। रो भी इसी तरह आप डिलीट करना चाहते हैं, रो को जितना भी रो डिलीट करना चाहते हैं रो को सेलेक्ट करिए, राइट क्लिक करिए और डिलीट, तो आपका रो इजीली डिलीट हो जाएगा। आप अगर आप चाहते हैं कि नहीं मुझे डिलीट नहीं करना था तो कंट्रोल जेड तो वापस आ जाएगा। अगर आप चाहते हैं नहीं मुझे डिलीट करना था तो कंट्रोल वाई, तो फिर से ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट आपको उम्मीद है कि क्लियर हो चुका होगा। मान लीजिए अभी हमारा कुछ कॉलम का काम नहीं है, हाइड करना चाहते हैं। मान लीजिए डी कॉलम को हाइड करना चाहते हैं, डी पे डी को सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक और यहाँ से हाइड कर देंगे तो कॉलम हमारा हाइड हो जाएगा। अनहाइड करना है तो आप यहाँ क्लिक करके अनहाइड करेंगे तो नहीं आएगा। आपको ऐसा सिलेक्शन करना है कि जो हमारा अनहाइड कॉलम है वो भी सेलेक्ट हो जाए, उसके बाद यहाँ पे अनहाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा। अगर आपको डी और ई दोनों हाइड करना है, दोनों को सेलेक्ट करेंगे और हाइड, तो ये हाइड हो गया। अब आपको अनहाइड करना है तो ऐसा सिलेक्शन करेंगे कि सी और डी के बीच में हमारा वो कॉलम जो हाइड है वो भी सेलेक्ट हो जाए और अनहाइड, तो ये अनहाइड हो जाएगा। इसी तरह हम रो को भी हाइड करेंगे और अनहाइड करेंगे। रो को हाइड करना है, यहाँ से सिलेक्शन करेंगे, इस रो को हाइड करना है तो इस पर सेलेक्ट किया और हाइड, तो यहाँ से हाइड हो गया। आपको अनहाइड करना है तो फिर इसी टाइप से सिलेक्शन करेंगे कि हमारा रो जो अनहाइड है वो भी सिलेक्ट हो जाए और यहाँ से फिर अनहाइड, तो ये अनहाइड हो जाएगा। इस तरह मल्टीपल रोज़ को हाइड करने के लिए सिलेक्शन करेंगे यहाँ तक। अगर मुझे यहाँ से यहाँ तक के रो को हाइड करना है और सिलेक्ट किया और हाइड, तो यह हाइड हो गया। अब अगर हमें अनहाइड करना है, अगर जो भी चीज़ें आपको रो हाइड होगी तो आपको यहाँ से पता चल जाएगा। देखिए वन है, टू है, थ्री है, फोर, उसके उसके बाद आप देख रहे हैं दस डायरेक्ट आ जा रहा है, इसका मतलब इसके बीच में कुछ भी रो कुछ रो हमारी हाइड है। तो इसको सिलेक्शन यहाँ से ऐसे करेंगे तो हमारा हाइड रो भी क्या हो जाएगा, सेलेक्ट हो जाएगा। और अब राइट क्लिक करके अनहाइड, तो ये देखिए अनहाइड हो चुका, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुके होंगे। अब इसी तरह हमारे पास यहाँ पे इसको बोल्ड करना है, सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं। ये हमारा कुछ फॉन्ट स्टाइल इस टाइप से होगा इटैलिक करने पे। अब इसके नीचे अंडरलाइन करना है तो यहाँ पे क्लिक करके ये अंडरलाइन कर सकते हैं, ठीक है।
बॉर्डर लगाने के लिए सेलेक्ट करेंगे पूरा, यहाँ पे बॉर्डर लगाना, आउटलाइन थिक बॉर्डर लगाना, तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, थिक आउटसाइड बॉर्डर, तो ये देखिए कुछ इस टाइप से हो जाएगा, ठीक है। ऑल बॉर्डर लगाना है, जैसे इसको इसको मैंने सेलेक्ट करके यहाँ पे किया था ऑल बॉर्डर, ये तो इस टाइप से आप बॉर्डर लगा सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से बॉर्डर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ भी अगर हम थिक बॉर्डर लगाना चाहते हैं, सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आउटसाइड थिक बॉर्डर ये कर देंगे, तो ये देखिए थिक बॉर्डर हो गया। तो इस टाइप से हमारा देखने में भी डेटा अच्छा लग रहा है। अब हम सीखेंगे ये जो हमारा टैब है, जो मैंने आपको lesson वन में बताया था, इसे हम होम टैब बोलते हैं, इंसर्ट टैब बोलते हैं, पेज लेआउट। इन सारे टैब की आप कस्टमाइजेशन, जो सारे टैब के अंदर जितने भी रिबन है, ग्रुप है, उसका कस्टमाइजेशन आप कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको जाना है फाइल में, मोर ऑप्शन में, मोर में जाना है, ऑप्शंस में जाना है और यहाँ आपको एक ऑप्शन दिखेगा customize ribbon, ठीक है। तो यहाँ अभी आप देख रहे हैं ये जो हमारा होम है, यहाँ पे देखिए आपको होम दिख रहा है, इंसर्ट दिख रहा है, इंसर्ट दिख रहा है, ठीक है। इसी के सीरियल वाइज में हमारे सारे टैब यहाँ पे दिख रहे हैं। अभी आप ड्रा पे टिक नहीं है, जैसे हम ड्रा पे टिक करके ओके करेंगे तो ड्रा टैब भी आपका यहाँ पे दिखने लगेगा। तो ठीक है, तो जो भी टैब आप चाहते हैं हटाना, आप चाहते हैं कि वो टैब अभी हमारा काम नहीं है, ना दिखे, उस पर आप क्या करेंगे, डेटा, जैसे अभी डेटा का काम नहीं है, देखिए यहाँ पे डेटा दिख रहा है ना, मैंने अनटिक कर दिया और ओके, तो अब हमारा डेटा टैब देखेंगे यहाँ से हट चुका है, ठीक है। फिर से फाइल मोर में जाएंगे, ऑप्शंस में जाएंगे, यहाँ customize ribbon पे जाएंगे। अब मान लीजिए आपको इसको इनेबल करना है तो फिर से आप इस पर टिक करेंगे और इनेबल कर सकते हैं। डेवलपर पे टिक करेंगे, इनेबल कर देंगे तो दिखने लगेगा आपका डेवलपर टैब भी। सब टैब पे क्लिक कर देंगे तो आपके सारे टैब आपको इसी सीरियल के अकॉर्डिंग यहाँ पे दिखने लगेंगे। अगर आप चाहते हैं कि होम टैब के बाद मेरा डेटा का आ जाए तो डेटा को होल्ड करेंगे और ऊपर ड्रैग करके यहाँ पे लाके छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद व्यू आ जाए, डेटा के बाद व्यू यहाँ छोड़ देंगे, तो आप रीअरेंज भी इसी के अकॉर्डिंग कर सकते हैं और ओके, तो ये देखिए हमारा रीअरेंज हो गया। होम के बाद डेटा, डेटा के बाद व्यू। अगर आप वापस से रीसेट करना चाहते हैं, फिर से मोर पे ऑप्शन पे जाएंगे, customize ribbon पे जाएंगे और यहाँ पे आप क्या कर देंगे, रीसेट, ठीक है। तो यस कर देंगे और ओके, तो आप देखेंगे जैसा आपका पहले था उसी के अकॉर्डिंग जो excel की बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसी के अकॉर्डिंग रीसेट हो जाएगा। अब अगर आप यहाँ अपना एक न्यू टैब बनाना चाहते हैं तो न्यू टैब भी बना सकते हैं। मोर पे जाएंगे, ऑप्शन पे जाएंगे, customize ribbon पे जाएंगे और यहाँ आप न्यू टैब पे क्लिक करेंगे तो आपका एक नया टैब आ जाएगा। इसका नाम आप क्या देना चाहते हैं, रीनेम करिए। नाम आप अपने नाम से रखना चाहते हैं या कोई जैसे मान लीजिए फॉर्मेटिंग के नाम से मैंने एक टैब बनाया, ओके। अब इसके अंदर आपको कुछ नया ऐड करना है फंक्शन, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया बताया था हर टैब के अंदर एक ग्रुप है और ग्रुप के अंदर फंक्शन। तो सबसे पहले हमने टैब बनाया, फिर न्यू ग्रुप। अब ग्रुप का क्या नाम होगा, न्यू ग्रुप का नाम हम दे देते हैं फॉन्ट, मान लीजिए मैंने दे दिया, ओके। अब इस ग्रुप को हमको सेलेक्ट करना होगा और इस ग्रुप में हम यहाँ से कुछ कुछ फंक्शन ऐड करेंगे। जैसे फॉन्ट है, फिल कलर, इसको सेलेक्ट किया और ऐड हम ग्रुप को सेलेक्ट करके ही ऐड करेंगे। अगर हम यहाँ पे सेलेक्ट करके ऐड करेंगे तो नहीं होगा। अगर हम फॉन्ट पे क्लिक किया और ऐड, तो देखिए नहीं होगा, क्योंकि ग्रुप के अंदर कोई चीज़ हमारी ऐड होती है, टैब के अंदर नहीं। तो ग्रुप को हमें सेलेक्ट करना है और ऐड करते चले जाना है। जैसे फॉन्ट साइज ऐड, देखिए फॉन्ट साइज भी आ गया, ठीक है।
अब फॉर्मेट पेंटर ऐड, तो देखिए फॉर्मेट पेंटर भी, फॉर्मेट पेंटर भी आ गया। और ओके करेंगे तो देखिए हमारा एक यहाँ न्यू टैब आ गया फॉर्मेटिंग के नाम से, और इसके अंदर एक ग्रुप हमने फॉन्ट का बनाया था, फिल कलर, फॉन्ट साइज और फॉर्मेट पेंटर आ चुका। अब इसे आप हटाना चाहते हैं, फिर से आप क्या करेंगे, मोर पे जाएंगे, ऑप्शन पे जाएंगे, customize ribbon पे जाएंगे और यहाँ से इस टैब को देखिए सबसे लास्ट में करना चाहते हैं तो क्या करेंगे आप, इसको पकड़ के आप नीचे लेकर चले आएंगे तो सबसे लास्ट में ये टैब आ जाएगा। हटाना चाहते हैं राइट क्लिक करिए और यहाँ से रिमूव कर सकते हैं आप इसको, ठीक है। और ओके, तो आप देखिए टैब हट चुका है। इसी तरह आप होम टैब के अंदर भी एक न्यू ग्रुप बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं किसी भी टैब के अंदर। फाइल पे जाएंगे, ऑप्शन पे जाएंगे, ऑप्शंस पे जाएंगे, customize ribbon पे जाएंगे। मान लीजिए आपको एक ग्रुप बनाना है डेटा टैब के अंदर, तो डेटा टैब पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, यहाँ इसको क्लिक किया। अब यहाँ पे एक आपको न्यू ग्रुप बनाना होगा, ठीक है। न्यू ग्रुप का नाम हम क्या दे देंगे, मान लीजिए हमने दे दिया ऑटो फिल्टर, इसको रिनेम करेंगे और यहाँ पे हमने नाम दे दिया ऑटो, ऑटो फिल्टर, ठीक है। और ओके, तो ये हमारा ऑटो फिल्टर का एक ग्रुप बन चुका है। अब इस ग्रुप में हम ऑटो फिल्टर से रिलेटेड जो भी चीज़ें हम ऐड कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे हम ऑल कमांड कर देंगे। अब यहाँ से देखिए एडवांस फिल्टर, इसको सेलेक्ट करेंगे, ऐड कर देंगे, यानी फिल्टर से जितनी भी रिलेटेड चीज़ें हैं हम इसमें ऐड कर सकते हैं, है ना। ऑटो फिल्टर भी हमारा होगा, यहाँ से ऐड कर सकते हैं, ऐड रिमूव फिल्टर ये भी हम कर सकते हैं। तो ये क्या होगा, हमारा फिल्टर क्विकली ऐड होगा और रिमूव ईजिली हम यहाँ से कर सकते हैं। और ओके करेंगे तो आप देखेंगे हमारा होम टैब के, सॉरी डेटा टैब के अंदर एक ग्रुप बना होगा ऑटो फिल्टर के नाम से। ये देखिए यहाँ पे एक ग्रुप बन गया हमारा डेटा टैब के अंदर, इस रिबन के अंदर एक ग्रुप बन गया ऑटो फिल्टर, और ये दोनों, ये दोनों ऑप्शन है। हटाना चाहते हैं फिर से मोर पे जाएंगे, ऑप्शन पे जाएंगे, ठीक है, customize ribbon पे जाएंगे, आप रीसेट कर दीजिए, जो हमारी excel की बाय डिफॉल्ट थी वो अप्लाई हो जाएगी। Reset only selected ribbon tab या रीसेट ऑल कस्टमाइजेशन, तो रीसेट ऑल कस्टमाइजेशन करके कर देंगे तो जो एज इट इज़ जैसा हमारा पहले था वैसा हो जाएगा, ठीक है। अब हम ऑटो करेक्ट ऑप्शन के बारे में बात करेंगे। जैसे मान लीजिए हम कोई भी चीज़ स्मॉल में लिखते हैं, जैसे हमने लिखा संडे, तो आप देखेंगे ऑटोमेटिक ये हमारा कैपिटल हो जा रहा है ना। तो ये सारी चीज़ें कैसे होती हैं अभी आपको बताते हैं। यहाँ से आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ एडिशनल सेल एक्शन है, ऑप्शंस है, तो आपको यहाँ पे ऑटो करेक्ट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपके excel में यहाँ पे नहीं दिख रहा, आपको फिल में जाना है, फाइल में जाना है, मोर पे जाना है, ऑप्शन में जाना है और आपको यहाँ पे एक प्रूफिंग का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ आपके सामने देखिए ऑटो करेक्ट ऑप्शन है, यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। इतना क्लियर है। तो चलिए अब हम इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहला है हमारा ऑटो करेक्ट ऑप्शन में, यहाँ पे हमारा है करेक्ट टू इनिशियल कैपिटल्स। तो यहाँ हमारा टिक है, यानी जब भी हम दो कैपिटल, जैसे हमने टाइप किया रमेश स्पेलिंग हम टाइप कर रहे हैं, दो कैपिटल हो गया, एम ई एस एच, बाकी स्मॉल हो गया, तो ऑटोमेटिक ये क्या करेगा, पहला वर्ड को कैपिटल कर देगा, बाकी को जो हमारा प्रॉपर फॉर्मेट होता है स्मॉल में इस टाइप से कर देगा। यानी गलती से अगर आपको दो कैपिटल और बाकी स्मॉल टाइप होते हैं तो ये इसे करेक्ट कर देगा, ठीक है, ऑटोमेटिक। अगर आपने ये ऑप्शन ऑन कर रखा है ऑटो करेक्ट में, इस पर टिक कर रखा है, अगर टिक नहीं करेंगे तो आपका ये प्रॉपर फॉर्मेट में नहीं करेगा। Capitalise first letter of sentence, ये हमारा वर्ड में यूज होता है।
कैपिटलाइज नेम्स ऑफ डेज, ये क्या है, अगर आपने इस पर टिक कर रखा है तो जैसे आपने संडे टाइप किया स्मॉल में तो ऑटोमेटिक पहला वर्ड हमारा कैपिटल हो जाएगा। मंडे टाइप किया तो पहला वर्ड कैपिटल हो जाएगा। अगर हमने इस ऑप्शन को अनटिक कर दिया, जैसे हम गए यहाँ पे ऑटो करेक्ट में और हमने इस कैपिटलाइज नेम ऑफ डेज को अनटिक कर दिया, अब हम देखिए संडे टाइप करेंगे तो देखो हो रहा है हमारा पहला कैपिटल, नहीं ना, तो हम इसको ऑन कर लेंगे यहाँ से, ठीक है। अब हमारा correct accidental use of caps lock की ऑप्शन के बारे में वर्ड में ज़्यादा यूज होता है। अब हमारा replace text as you type, जैसे आपने देखा होगा आपने स्पेलिंग excel में टाइप करते हैं गलत, जैसे why you की स्पेलिंग हम अक्सर why you O type कर देते हैं तो ये ऑटो करेक्ट हो जाता है। देखिए यू हो गया। ये कैसे होता है, क्योंकि इसमें यहाँ चीज़ें टाइप कर रखी हैं ऑलरेडी। यहाँ पे हम ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ पे ऑटो करेक्ट में जाएंगे तो यहाँ ऑलरेडी यहाँ ये चीज़ें देखिए why you O type करेंगे, देखिए ऑलरेडी why you ओ को हमने रिप्लेस कर रखा है यू से। तो जब भी हम इसको रिप्लेस करेंगे why you Y U O गलती टाइप करेंगे तो यू से ऑटोमेटिक रिप्लेस हो जाएगा। तो यहाँ हम क्या करेंगे, स्मॉल में सी you type करेंगे और इसको रिप्लेस कर देंगे computer education से और इसको ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद ओके कर देंगे। तो जब भी हम स्मॉल में सी you type करेंगे और इंटर, तो देखिए computer education ले लेगा। तो इस टाइप से आप कर सकते हैं। और आप क्या कर सकते हैं, मान लीजिए आपको ईमेल आईडी बार बार टाइप करनी पड़ रही है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे टाइप कर देंगे एट the rate और एट the rate को हम यहाँ पे लिख देंगे at the rate Gmail dot com. तो जब भी हमें जीमेल आईडी टाइप करनी होगी किसी की, ओके करेंगे, जैसे रमेश टू थ्री, अब हम एट the rate type करके जैसे स्पेस करेंगे तो ऑटोमेटिक हमारा एट the rate Gmail ले लेगा, क्योंकि हमने एट the rate को एट the rate Gmail से रिप्लेस कर दिया है, है ना। यहाँ पे हमने क्या किया था, ऑप्शन में गए थे और यहाँ हमने ऑटो करेक्ट में रिप्लेस को एट the rate को किसके साथ रिप्लेस कर दिया था, with at the rate Gmail dot com. तो इस तरह आपको जो वर्ड लगता है आपसे गलती टाइप हो सकती है तो आप उसे यहाँ पे लिख के और करेक्ट यहाँ पे विथ किसके साथ रिप्लेस करना चाहते हैं कर सकते हैं। आप अपनी शॉर्टकट की भी कस्टम जनरेट कर सकते हैं। ओके, तो उम्मीद है आपको ये lesson काफ़ी पसंद आया होगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट lesson में।